हर घर तिरंगा को लेकर प्रशाशन सहेत जन प्रतिनिधी जनता को जागुर्ट कर रहे हैं वहीं सांसद ने खरगुन बढ़वानी के जनता से शोशल मीडिया इंस्टेग्राम फेस्बुक पर तिरंगे को अपनी डीपी लगाने की अपील की आजादी का अमरत महोत्सव मनाने के लिए प्रशाशन वजन प्रतिनिधी गंभीरता से जोटे हुए हैं ताकि आजादी का अमरत महोत्सव धुमधाम से मनाया जा सके जिसको लेकर सांसद गजविन पतेल ने खरगोन बढ़वानी लोकसवाश्वेत्र की जनता से सामाजिक संगठनों सहित हर वर्ग से अपील की है कि वे अपने इंस्टेग्राम फेस्बुक सहित वाट्सव पर तिरंगा लगाएं 13 अगस्त से 15 अगस्त तक मनाया जाने वाले अमरत महोत्सव में हर घर तिरंगा लगाएं सांसद पटेल ने कहा कि ये आजाद भारत में एक नए भारत की शुरुवात हो रही है जिसमें हर वर्ग के हर समाजिक संगठन से निवेदन कर रहे हैं वे कि इस आजादी के अमरत महोत्सव में शामिल होकर रास्टरवात का अलग जगाएं हर घर में तिरंगा लगाएं आपको बता दे कि जन प्रतिनेद्यों वो प्रशाशुन के साथ साथ आम जन में भी समाजिक संग को लेकर खासा उत्साह देखने को मिल रहा है और लोग अपने इस तर पर भी जागरुकता को लेकर रेलिया निकाल रहे है पुराव जी के आववान पर पुरे देज भर में हर घर तिरंगा या अभ्यान तेरा तारिक से चलने वाला है मैं मद्वदेश के सभी हमारे जन जाति भाईयों से समाज के हर वर्ग से और खासकर मेरी खरगोन बढ़वानी लोकसभा के लाखो लाग कार करताओं से समाज के हर मेरे बंदू भाई और भेनों से निविदन करता हूं कि देश में राष्टिवाद देश भक्ति का चरम आप सब अपने घरों पर तेरा तारिक को तिरंगा फिराएं निशित तोर पर हर घर तिरंगा फिराएगा तो हम इस माँ भारत को परविभाव के और पुचाएंग पुल से चोलांग लगा कर एक अव्रद ने आत्मात्या कर ली है अचानक हुए घटना क्रम से शेतर में संसनी फैल गई है मौके पर भारी भीड जुट गई है वहीं पुलिस भी मौके पर पहुंची नगर की गोई नदी पुल से एक अव्यक्ति ने अग्यात कारणों के च चलते नदी में च्छलांग लगा कर आत्मात्या कर ली है घुरुवार सुभा की घटना है पुल पर लोगों की भारी भीर जुट गई है पुलिस ने घटना स्थल पर पहुंच कर मामले की जांच शुरू कर दी है प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक अव्यक्ति सोरसिं मृतक कर सोरसिंग घर से पाटी हाट बाजार के लिए आया था कुछ देर तक पुल पर खड़ा था इसके बाद अचानक मोटर साइकल वचपल पुल के उपर छोड़ कर पुल पर से कूद गया था जिससे उसकी मौत हो गई है थाने पर परिजनों की सूचना पर मर्ग कायम क जाश मिलिया